नमस्कार, Desh Deshantar में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं घनश्याम उपाध्याय। पिछले कई दशकों से जिस तरह देश की जनसंख्या बढ़ी है वो लगातार चिंता और बहस का विषय रहा है। इसी समस्या की ओर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी लोगों का ध्यान खींचते हुए 15 अगस्त को लाल किले की प्राचीर से अपनी चिंता जाहिर की थी। प्रधानमंत्री मोदी ने छोटे परिवार की पैरवी करते हुए कहा था कि छोटा परिवार रखना भी एक तरह से देशभक्ति है। इसके दो महीने बाद अब असम सरकार ने इसी से जुड़ा एक बड़ा फैसला लिया है। असम सरकार ने उन लोगों को सरकारी नौकरियां नहीं देने का फैसला लिया है जिनके दो से ज्यादा बच्चे हैं। मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल की कैबिनेट के इस फैसले के अनुसार 1 जनवरी 2021 के बाद से दो से ज्यादा बच्चे वाले लोगों को कोई सरकारी नौकरी नहीं दी जाएगी। असम विधानसभा ने दो साल पहले जनसंख्या नीति को अपनाया था और सितंबर 2017 में असम विधानसभा ने असम की जनसंख्या और महिला सशक्तिकरण नीति पारित की थी ताकि छोटे परिवार को प्रोत्साहित किया जा सके। इस नीति के अनुसार सरकारी नौकरी पाने के लिए वो लोग उम्मीदवार नहीं बन सकते जिनके दो से ज्यादा बच्चे हैं। इसके साथ ही ये भी तय किया गया कि मौजूदा सरकारी कर्मचारियों को भी दो बच्चे के मानक का सख्ती से पालन करना होगा, न सिर्फ नौकरी पाने के लिए बल्कि पूरी नौकरी और उसके आखिर तक इस बात का ध्यान रखना होगा कि उनके बच्चों की संख्या दो से ज्यादा ना हो। आपको बता दें कि इसी तरह की कोशिश मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र और राजस्थान जैसे प्रदेशों में भी अलग-अलग अंदाज में की जा चुकी है। इस तरह का फैसला जनसंख्या नियंत्रण करने में कितना कारगर होगा, कैसे इस फैसले को लागू कराया जाएगा, इन्हीं तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए मेरे साथ बेहद खास मेहमानों का खास पैनल जुड़ रहा है। मैं तारुफ आपका करा दूं, मेरे साथ हेमंत बिस्वा साहब जुड़ रहे हैं जो कि वित्त मंत्री हैं असम सरकार में, फोन लाइन के जरिए मेरे साथ जुड़ रहे हैं। पूनम मुटरेजा मेरे साथ जुड़ रही हैं, कार्यकारी निदेशक हैं जनसंख्या फाउंडेशन ऑफ india की। अदिति टंडन मेरे साथ स्टूडियो में है, विशेष संवाददाता है द ट्रिब्यून की। ऐश्वर्या भाटी चर्चा का हिस्सा है, अधिवक्ता है सुप्रीम कोर्ट में। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। सबसे पहले हेमंता जी आप ही के पास आना चाहूंगा। सर, इस थॉट को जनरेट कैसे किया सर?
हाँ, बोलिए।
ये मन में ख्याल कैसे आया कि जनसंख्या को अगर रोकना है तो सरकारी नौकरी के लिए ये बाध्यता लगाई जाए?
नहीं, आ, assam विधानसभा ने दो साल पहले assam का एक जनसंख्या नीति को पारित किया था।
जी।
ये जनसंख्या नीति में आ, काफी प्रावधान है। इसमें कैसे आ, बच्ची को खासकर के गर्ल्स गर्ल्स एजुकेशन कैसे पोस्ट ग्रेजुएट स्तर तक फ्री किया जाए, कैसे आ, महिलाओं का बीच में सशक्तिकरण का काम किया जाए, और साथ साथ में हमने आ, कोई कोई रेस्ट्रिक्टिव क्लॉज का भी प्रावधान किया था, जैसे पंचायत चुनाव में लड़ने के लिए आपको दो से ज्यादा संतान नहीं होना चाहिए, आपका नगर पालिका के लिए दो से ज्यादा संतान नहीं होना चाहिए, समवाय में पद लेने के लिए दो से ज्यादा संतान नहीं होना चाहिए।
जी। हम्म
उसी सिलसिला में और एक प्रावधान था कि एक सरकारी कर्मचारी रोल मॉडल होना जरूरी होता है समाज के लिए, इसलिए हमारा सरकारी कर्मचारी दो संतान का नीति पालन करेगा और साथ साथ में परमिसिबल एज का पहले शादी नहीं करेगा।
हम्म
ये दोनों हमारा जनसंख्या नीति का एक व्यवस्थापना था। परसों दिन कैबिनेट में इसको सर्विस रूल में शामिल कर लिया है। Now it will be part of our service conduct rule, इसका पार्ट होगा।
हम्म। सर आप हमारे साथ जुड़े तो मैं चाहता हूं हमारे व्यूवर्स को एक बार इस पूरे फैसले को आप सही से बताएं, क्योंकि इसके बाद कई सवाल मन में भी आते हैं कि अगर कोई शख्स अविवाहित है और वो नौकरी ज्वाइन कर रहा है, उस वक्त उसकी शादी नहीं है, बच्चे नहीं है, लेकिन बाद में क्या ये रूल उस पर भी फॉलो होगा? जो लोग पहले से सरकारी नौकरी कर रहे हैं उन पर ये किस तरह से फॉलो होगा? और सर एक तीसरा सवाल मेरे जो जहन में आता है वो ये कि अगर किसी का दूसरा बच्चा जुड़वा हो जाए, ट्विंस हो जाए, तो फिर क्या होगा सर उस स्थिति में?
नहीं, हाँ, पहला बात जो अभी सरकार में काम कर रहा है इनके लिए ये लागू नहीं होगा, इसका प्रोस्पेक्टिव एप्लीकेशन होगा, रेट्रो रेट्रोस्पेक्टिव एप्लीकेशन नहीं होगा।
जी।
नंबर Two, जो सरकारी कर्मचारी नौकरी लेने का समय में अविवाहित था और नया विवाहित था, उनको दो संतान तक जन्म देने का अधिकार रहेगा, लेकिन तीसरा संतान अगर जन्म होता है ये मिसकंडक्ट माना जाएगा और उनको नौकरी से आ, हम लोग बाहर करना पड़ेगा।
हम्म हम्म।
तीसरा बात, अगर दूसरा संतान जुड़वा होता है, इन that context उनको तीसरा संतान भी रखने का अधिकार उनका होगा।
जी, अच्छा, तब उनको दो ही बच्चों की श्रेणी में काउंट किया जाएगा।
अगर जुड़वा होगा तो पहला,
सर माफी के साथ इंटरप्ट कर रहा हूं आपको, क्लियर कर दीजिए, अगर दूसरा बच्चा ट्विंस हो जाता है तो वो दो ही बच्चों की श्रेणी में काउंट किया जाएगा।
हाँ, दो ही दो ही बच्चा का उनका श्रेणी में काउंट किया जाएगा।
ठीक सर, आप मेरे साथ रहिए, कुछ और मेहमान भी हैं, उनसे बातचीत भी कर लेते हैं। पूनम मुटरेजा जी, ये फैसला जो कि assam सरकार ने लिया है, आपको कितना कारगर दिखाई देता है जनसंख्या नियंत्रण की फेहरिस्त में? उस कदम बढ़ते हुए कदम के तौर पे ये फैसला कितना कारगर हो सकता है मैम?
देखिए, चाहे आप india को देखिए या पूरे विश्व में देखिए, Two Child नॉर्म कहीं भी लागू करने से पॉपुलेशन कम नहीं हुई है। दूसरा, india एक ऐसा पुरुष प्रधान देश है जहां सेक्स सिलेक्शन ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा तादाद में होता है और अगर आप Two Child नॉर्म करेंगे तो लोग पहला बच्चा ही एक लड़का चाहेंगे। तो हमने ये देखा है हमारे देश में जब Two Child नॉर्म लागू हुआ था पंचायत लेवल पे, और Assam was one of the states, एक बहुत सीनियर ब्यूरोक्रेट, रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट ने निर्मला बुच जी ने पाँच states में इसका इम्पैक्ट देखा था। और क्या इम्पैक्ट था? सेक्स सिलेक्शन बढ़ गए, अबॉर्शन, अनसेफ अबॉर्शन बढ़ गए, लोग अपनी वाइफ्स को men were divorcing on paper, और लोग अपने थर्ड Child को अडॉप्शन के लिए दे रहे थे ताकि वो डिटेक्ट नहीं हो कि उनका तीसरा बच्चा है। ये पंचायत स्तर पे था। मैं इस ये कहना चाहती हूँ कि अगर आप हमारे देश में जहाँ Two Two चिल्ड्रन से ज़्यादा नहीं हो रहे, दो से भी कम हो रहे हैं, केरला देखिए, तमिलनाडु देखिए, जहाँ फर्टिलिटी बहुत डिक्लाइन हुई है, वहाँ पे कोई Two Child नॉर्म नहीं हुआ। क्या हुआ वहाँ पे? एजुकेशन, जो इनकी Policy भी, assam की Policy Two लेवल्स मैं बहुत welcome करती हूँ, जो assam की Policy है, विमेंस एम्पावरमेंट अप्रोच है उसमें, और लड़कियों की पढ़ाई और शादी टिल 18 इयर्स, ये सब हम इसका स्वागत करते हैं। पर ये Two child norm and punitive measure, एक तो हमारी पॉपुलेशन जो नेशनल Policy है उसके अगेंस्ट है, दूसरा india ने आईसीपीडी 1994 में plan of action international conference UN की जो हुई थी उसमें साइन किया था, हम कभी कोअर्शन नहीं करेंगे, हम कभी डिसइंसेंटिव्स नहीं करेंगे, क्योंकि पूरे विश्व में ये पाया गया था कि it doesn't work. मैं भी चाहती हूँ Family प्लानिंग और नियंत्रण हो, पर जनसंख्या नियंत्रण के लिए ही हम काम करते हैं, पर उसके जो ट्राई टेस्टेड है वो ये है कि आप जो अनमेट नीड है Family प्लानिंग की, जो फैमिलीज चाहती हैं कम बच्चे, families in India average two point one point eight children, NFHS के आंकड़े बताते हैं, एवरेज 1.8 चाहते हैं। क्यों चाहते हैं? क्योंकि आज इतनी गरीबी है, लोग बच्चे ज्यादा कर नहीं, करना नहीं चाहते, पर साधन नहीं है। और अगर आप बिहार में या विमेन्स एम्पावरमेंट नहीं है, जो आपकी स्टेट assam में कोशिश कर रही है, और इसका फिर से मैं स्वागत करती हूँ। मैं ये कहना चाहती हूँ अंत में कि अगर आप आंकड़े देखें assam के, assam की एवरेज पॉपुलेशन ग्रोथ 2.2 है जो नेशनल एवरेज है, और रिप्लेसमेंट लेवल 2.1 होगा।
ठीक। हम्म। जी।
assam में अगर आप एनएफएचएस डेटा देखिए, पिछले 10 साल में 2005 और 2015 के बीच में अनमेट नीड 10% से 16% बढ़ गई है।
हम्म हम्म। हम्म।
इसका मतलब 80 लाख जो बर्थ्स हो रहे हैं वो अनवांटेड हैं।
हम्म।
तो मेरी, मेरी दरखास्त होगी, रिक्वेस्ट होगी बिहार, अ, अ, assam State government से कि आप प्लीज इनमें इन्वेस्ट करिए, ग्रेटर Family प्लानिंग,
Assam. हम्म हम्म।
ठीक है, ठीक है।
एक्सेस हो लोगों को, स्पेशली जो सबसे गरीब महिलाएं हैं।
तो पूनम जी, आप दूसरे रास्ते सुझा रही हैं जिन पे बातचीत हो सकती है और आगे बढ़ा जा सकता है।
और अगर हम आंकड़े आप
ठीक है मैम, आपके पास लौटूंगा। हमारे साथ दूसरे मेहमान भी है। अदिति, असल में जो हम तस्वीर सरकार की तरफ से पेश की जा रही है उसको देख रहे हैं, आपका एनालिसिस क्या कहता है? इस तरह की कोशिशें छोटी ही सही, छोटे परिवार को लेकर प्रोत्साहित करने की ही सही, क्या बड़ा कदम साबित हो सकती हैं?
ये जैसा कि पूनम मुथरेजा जी ने कहा कि ये अभी तक की जो एम्पेरिकल एविडेंस हमें मिलती है हमारे पूरे देश में, जो थोड़ी बहुत स्टडीज़ और मेडिकल एविडेंस अवेलेबल है, वो ये इंडिकेट नहीं करती है कि प्यूनिटिव एक्शन या इस किस्म के मेजर्स से आप एक्चुअली पॉपुलेशन कंट्रोल के ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर सकते हैं। उसकी एक ज़ाहिर सी वजह जो हमें नज़र आती है, जो पर्सनली आप मुझसे पूछ रहे हैं कि मेरे अपने एनालिसिस में क्या है, देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट हमारा डॉक्यूमेंट जो इकोनॉमिक सर्वे है, जो हमें आगे की दृष्टि और दृष्टिकोण दिखाता है, 2018 और 19 के इकोनॉमिक सर्वे में एक बहुत बड़ा चैप्टर डेडिकेट किया गया है डेमोग्राफिक ट्रेंड्स को लेकर।
हम्म।
उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो फ्लैग की गई है वो ये फ्लैग की गई है कि भारत में पॉपुलेशन स्टेबलाइजेशन गोल्स को अचीव करने के लिए जो एक्सेलरेशन चाहिए थी वो एक्सेलरेशन बहुत अच्छे से पाई है और हम अपने पॉपुलेशन स्टेबलाइजेशन गोल्स को अचीव करने के लिए ट्रैक पर हैं। इस वक्त हमारी टोटल फर्टिलिटी रेट, मतलब कि एक महिला अपनी पूरी उम्र में कितने बच्चे पैदा करती है, जो उसका इंडिकेटर है, वो हमें चाहिए 2.1 और इस वक्त है 2.3, तो हम अपने गोल से बहुत दूर नहीं हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म।
नेशनल पॉपुलेशन Policy का जिक्र किया इन्होंने, पूनम मुथरेजा जी ने, उसमें भी स्मॉल Family नॉर्म का जिक्र है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो ये जिक्र किया अपनी 15 अगस्त की स्पीच में, ये एक्चुअली हमारी नेशनल पॉपुलेशन Policy का हिस्सा है, जो कोएर्शन को बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करती।
हम्म, हम्म।
क्यों नहीं करती? क्योंकि इतिहास गवाह है और आप और हम देख चुके हैं कि किस किस्म से इमरजेंसी के बाद जो प्यूनिटिव मेजर्स का इस्तेमाल किया गया था, हालांकि वो तो बहुत ही और तरीके के प्यूनिटिव मेजर्स थे, फोर्स स्टेरिलाइजेशंस थी, उन्होंने भारत का सारा पॉपुलेशन कंट्रोल और Family प्लानिंग एजेंडा कई दशकों से पीछे भेज दिया, क्योंकि एक ऐसा टैबू टॉपिक बन गया पॉपुलेशन कि लोग बात करने को तैयार नहीं।
हम्म।
प्रधानमंत्री जी ने इसके बारे में बात करके इसको फिर से पब्लिक कॉन्वर्सेशन में लाने की कोशिश की है। जब एक इतना बड़ा नेता एक इतनी इंपॉर्टेंट बात पब्लिक फोरम से कहता है, पहले प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने अपनी इंडिपेंडेंस डे स्पीच में स्मॉल Family को स्ट्रेस किया है।
हम्म।
तो आप जो पूछ रहे हैं कि क्या इससे कोई असर होगा, अभी तक कोई ऐसा एविडेंस नहीं कि असर होगा। और जहाँ तक मेडिकल डेटा का सवाल है, वो हमें एक्चुअली ये बताता है कि india को एजिंग पॉपुलेशन के लिए तैयार होना पड़ेगा।
हम्म।
इकोनॉमिक सर्वे ने हमको वार्निंग दी है कि बहुत सी states, जिसमें assam का जिक्र है, assam की जो एनुअल पॉपुलेशन ग्रोथ है वो सिर्फ वन परसेंट है, जो नेशनल एवरेज से कहीं कम है। और बहुत सी ऐसी states हैं जो बड़ी तेज़ी से पॉपुलेशन स्टेबलाइजेशन को अचीव कर रही हैं। हालाँकि एक डर ये भी है कि हम china की पॉपुलेशन को सरपास करने वाले हैं, लेकिन साथ ही साथ हमारी अपनी पॉपुलेशन भी एज होने वाली है।
हम्म।
तो क्या हम ऐसे मेजर्स अडॉप्ट करके कहीं china का रास्ता तो नहीं अपना रहे? अब देखिए, china ने भी वन Child Policy को रिलैक्स किया इतने सालों के बाद, लेकिन कोई डिविडेंड नहीं मिल रहा, क्योंकि पूरी सोसाइटी का माइंडसेट ऐसा बन गया है कि हम एक बच्चे से ज़्यादा करना ही नहीं चाहते।
कर दिए। हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। ठीक है मैम, ठीक है। ऐश्वर्या भी हमारे साथ हैं, लेकिन उससे पहले पूनम जी कुछ कहना चाह रही हैं, आप ऐड ऑन करिए फिर मैं आगे बढ़ूं।
नहीं, मैं सिर्फ ये कहना चाह रही थी कि हमें china का जो एग्जाम्पल है और अच्छा है इन्होंने उठाया, हमें उससे सीखना चाहिए कि ये कितना हमारे देश जहाँ पे सन प्रेफरेंस है वो हमारे देश में कितना हमें पीछे ले जा सकता है।
जी।
और assam का तो बहुत एक्सपीरियंस है कि assam के यहाँ से लड़कियाँ जाती हैं खरीद के आ, आ, हरियाणा जहाँ पे बहुत सेक्स रेशियोज खराब है, तो ऐसी स्थिति हमारे देश में we can not afford.
हम्म हम्म। Hmm.
And finally मैं जो प्रधानमंत्री ने कहा कि patriotism is is equivalent to having two children, पर हमारा देश तो फिर बहुत पेट्रियाटिक है क्योंकि हमारे यहाँ एवरेज लोग दो से ज़्यादा बच्चे चाहते ही नहीं हैं।
हम्म।
हमें उनको साधन देने चाहिए और assam में ये बहुत ज़रूरत है।
ठीक है। हम्म। ठीक है मैम, तो दूसरे पहलू पे भी बात करने की जरूरी है, लेकिन इसके कानूनी पहलू पे जरा बात कर लेते हैं। ऐश्वर्या हमारे साथ हैं। ऐश्वर्या, जरा ये समझाइए, अगर कानूनी चश्मे से इसे देखने की कोशिश करें तो कई ऐसे स्टेट हैं जिसमें उत्तराखंड का ख्याल मेरे जहन में आता है, जब वहां ये कहा गया कि पंचायत चुनाव लड़ने के लिए जितने भी कैंडिडेट होंगे उनके दो ही बच्चे होंगे। जब इसको हाईकोर्ट में चुनौती दी गई, फिर सुप्रीम को, सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई और लास्ट में देखा कि स्टेट government को इससे हाथ पीछे खींचने पड़े। तो क्या इस तरह की कोशिश जब अब दूसरे अंदाज में assam में की जा रही है, क्या इसको भी संवैधानिक दायरे में लाकर कोर्ट में इसके खिलाफ भी अपील की जा सकती है?
अंशुमन जी, कॉन्स्टिट्यूशन और कानून के हिसाब से इसमें जो अर्लीस्ट जजमेंट्स हैं वो हरियाणा और राजस्थान के जजमेंट्स हैं सुप्रीम कोर्ट में, क्योंकि राजस्थान ने सबसे पहले ये Two Child Policy को लागू किया था और Haryana followed suit soon after.
हम्म।
वो पंचायत इलेक्शंस के लिए था और स्पेसिफिकली ऐसे ही प्रोस्पेक्टिव होता है उसका एप्लीकेशन, रेट्रोस्पेक्टिव नहीं होता है। तो उसमें अलग-अलग तरह के चैलेंजेस आए थे।
हम्म।
एक चैलेंज इस तरह से था कि, अ, अ, कि वो, अ, it is discriminatory, it is arbitrary and it is violative of a fundamental right.
hmm.
तो सुप्रीम कोर्ट ने उस समय भी 2003 के दो जजमेंट हैं, 2003 के पहले सबसे पहले Two Child Policy पे जजमेंट है, उसमें उन्होंने अफर्म किया इसको और उन्होंने कहा कि ये, अ, ये, अ, एक सोशियो, अ, सोशल वेलफेयर स्कीम के उसमें है, किसी फंडामेंटल राइट को वायलेट नहीं करता है और ये एक नेशनल इंटरेस्ट में है।
हम्म।
और अगर स्टेट ने ऐसा उसको लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस भी अगर उन्होंने डिसीजन लिया है, Policy डिसीजन, तो it is completely in the parameters of the constitution. इसका एक और चैलेंज आर्टिकल 25 और 26 पे भी हुआ था, जिसमें रिलीजियस फ्रीडम्स की बात कही गई है कि we are all free to practice, profess and propagate our religious freedoms. उसको भी कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने उसका भी वायलेशन नहीं माना और बोला कि ये जो नेशनल इंटरेस्ट में है।
हम्म।
तो रिसेंटली लास्ट ईयर दो जजमेंट और सुप्रीम कोर्ट के आए हैं, हालांकि वो छोटे ऑर्डर्स हैं। उसमें एक में ये था कि अडॉप्शन पे दे दिया फर्स्ट Child, और तो तीन बच्चे थे टोटल, तो उसमें कोर्ट के सामने उन्होंने कहा कि हम जब अडॉप्शन पे दे चुके हैं तो हमारे दो ही बच्चे होते हैं, पर कोर्ट ने कहा कि हम आपको अलाउ नहीं कर सकते कि आप लेजिस्लेटिव जो इंटेंशन है उसको बाईपास करके आप करें, तो this will live births will be taken, whether you give it in adoption is not important.
हम्म। हम्म। okay.
लेकिन साथ ही साथ एक पीआईएल भी हुई थी जहां पे ऐसा मैंडेट माना मांगा गया सुप्रीम कोर्ट से कि आप ये मैंडेट करें कि Two Child Policy पूरे देश में लागू हो, तो उस पर भी सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया कि ये हमारे डोमेन में नहीं है, ये लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस है और लेजिस्लेचर डिसाइड करें, स्टेट टू स्टेट डिसाइड करें कि ये किस तरह से इसको लागू करनी है। देखिए, there is no single और सिंपल आंसर्स, ये इसमें बड़े सारे इश्यूज हैं, पर सच्चाई आज ये भी है कि जो हमारी पॉपुलेशन एक्सप्लोजन है वो हमारे रिसोर्सेज को, हमारे को कहीं ना कहीं इतना पीछे ले जाके खड़ा कर रही है।
हम्म। हम्म
आज हम चाहे जिस फील्ड में बात करें, अगर जुडिशरी की बात करें तो जुडिशियल डिलेज दीमक की तरह हमारे सिस्टम को प्लेग कर रही हैं, और इसका कारण यह है कि हमारे रिसोर्सेज, चाहे वो जुडिशियल रिसोर्सेज हों चाहे इंफ्रास्ट्रक्चरल रिसोर्सेज हों, we are not able to keep up with the population explosion.
हम्म।
तो सेक्स रेशियो भी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, लेकिन पॉपुलेशन एक्सप्लोजन भी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है।
तो इस मसले को लेके चैलेंज किया जा सकता है।
और आज अंशुमन जी, चैलेंज तो किया जा सकता है, पर ऑलरेडी चैलेंज अफर्म सुप्रीम कोर्ट ने उसको अपहोल्ड किया है, तो ऐसा नहीं कि चैलेंज आसानी से उसको किया, उसको वो किया गया।
हाँ। हम्म।
एक बात और मैं हाईलाइट करना चाहती हूँ कि ये नहीं है कि there is a decision की वन साइज फिट ऑल की पूरे देश में ऐसा ही होएगा और आपको कोई अधिकार अवेलेबल नहीं है।
हम्म।
देखिए, ये सिस्टमेटिकली हो रहा है और दिस दिस इज कॉल्ड कि आप इंसेंटिवाइज डिसइंसेंटिवाइज कर रहे हैं कि ज़्यादा बच्चे आप uh, नहीं करें।
ठीक है। ठीक है। हम्म।
तो small population, small families is an important goal for the nation and I think we should all support it.
हम्म। hmm ठीक है। Hemant ji भी हमारे साथ फोन लाइन के जरिए जुड़े हुए हैं, वित्त मंत्री हैं assam सरकार में। तो हेमंत जी, अगर मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है तो सर ये जानने की कोशिश मैं आपसे कर रहा हूं कि इससे पहले जो भी फैसले लिए गए विधानसभा के जरिए, चाहे वो इलेक्शन के दौरान थे, पंचायत के लिए थे, सर उनका रिजल्ट कैसा था?
नहीं आ, पहला दो तीन बात मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ।
प्लीज़।
हमने कोई पॉपुलेशन के लिए कोहेसिव एक्शन हम नहीं लिया हूँ।
हम्म।
First of all a elected representative of panchayat और a elected representative of urban local body or for that matter a government employee is considered to be a role model in the society.
हम्म।
जैसे अभी पूनम जी अपना तर्क दे रहा था कि population control is important but do not take cohesive action. अगर पूनम जी का ही से बच्चा हो जाए तो क्या पूनम जी जब लोगों को जाके लोगों में जो बात करेगा अफर्मेटिव एक्शन के लिए, वुमेन एम्पावर के लिए, दो से ज्यादा बच्चा मत पैदा कीजिए, तो लोग ये नहीं पूछेगा कि पूनम जी आपका तो खुद का से है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए ये इट इज द कोहेसिव ये नहीं है। हम हमारा सरकारी कर्मचारी को, पंचायत प्रतिनिधि को और अर्बन लोकल बॉडी का जो मेंबर्स है उनको ये रोल मॉडल बनाने का प्रयास है। जब जाके प्रधानमंत्री का बानी लेके वो गांव में जाएगा कि देखिए भाई दो साइल करना आपका एक पेट्रियोटिक ड्यूटी है, गांव का लोग उनको ना पूछे भाई आपका तो से है, आप प्रधानमंत्री का बात नहीं मानते हैं और हमको मनाने आते हैं।
हाँ। हम्म।
तो this is a small effort on our part to create role models in our society. इसमें आम पॉपुलेशन से इसका कोई संबंध नहीं है।
हम्म।
आम पॉपुलेशन को हम कोई कोहेसिव नहीं कर रहा हूं। आम पॉपुलेशन को हम समझाने का कोशिश करूंगा कि आप देखिए आप दो कीजिए, लेकिन समझाने वाला जो होगा, जो टीचर्स है, आपको जो हजरत मोहम्मद का कहानी मालूम है कि मिठाई छोड़ने का दूसरों को उपदेश देने का पहले हजरत मोहम्मद ने खुद मिठाई खाना छोड़ दिया था। तो this is a effort to create role model.
हम्म।
जहां तक assam का पॉपुलेशन कंट्रोल का बात है, हाँ हमारा लगभग हमने इसको अचीव किया हूं, लेकिन हमारा बारह जिला में, बारह डिस्ट्रिक्ट में स्थिति बहुत खराब है।
हम्म।
हमारा बीच में ऐसा Family है जिस Family का अभी अभी मैं मिल के आया हूँ, माँ का अवस्था नहीं है लेकिन सोधा बच्चा वो पैदा कर चुका है।
हम्म।
हमारा बारह जिला है, उनमें एवरेज पॉपुलेशन साइज एक एक माँ नौ से बारह संतान का जन्म दे रहा है। तो अभी उनको समझाना है, मेरा हेल्थ डिपार्टमेंट का ऑफिसर वहां जाना है, आशा वर्कर वहां जाना है, एएनएम वहां जाना है, लेकिन अगर खुद का दस बच्चा होगा तो वो कैसे जाके समझाएगा?
हम्म।
तो this is a humble effort on our part to create role model.
हम्म।
हम तो ये चाहता हूं कि हमारा एमएलए एमपीज के लिए भी ये एक, एक बना, बनाया जाना चाहिए पार्लियामेंट कि कम से कम एमएलए और एमपीज का बच्चा दो होना चाहिए।
हम्म।
और जो पॉपुलेशन फील्ड में जो एनजीओ काम कर रहा है, सारा एनजीओ का भी कर्म जो कार्यकर्ता है उनका भी दो बच्चा होना चाहिए।
हम्म।
इसलिए आप तब तक वो काम मत लीजिए अपना शरीर में, अपना ध्यान धारणा में, जब तक आप उसको फॉलो नहीं करता है।
ठीक है।
तो ये हमारा उस दौरान is to that direction this is effort.
hmm. ठीक है, लेकिन हेमंत जी, इस फैसले के बाद सरकारी महकमे से किस तरह के रिएक्शंस आ रहे हैं असल में? सपोर्टिव हैं सब लोग सर?
नहीं नहीं, सब सब welcome, नहीं नहीं, सारा सारा वेलकम कर रहा है।
हम्म।
In Assam absolute no reaction. लोग बोल रहे हैं अभी हम गांव में जाने के लिए हमको बल मिलेगा, कम से कम हम जाके बोल सकता हूँ देखो मेरा दो बच्चा है, आप भी दो बच्चा करो।
हम्म। ठीक है। हम्म।
तो assam में कोई निगेटिव रिएक्शन नहीं है, there is a welcome all around.
हम्म। ठीक है। ठीक है, तो एक रोल मॉडल स्थापित करने की कोशिश कम से कम assam सरकार यहाँ कर रही है। तो पूनम जी, हेमंत जी कह रहे हैं कि देखिए हम जनसंख्या नियंत्रण करने के लिए पूरी कोशिश नहीं कर रहे हैं, हम असल में एक आदर्श स्थापित करना चाह रहे हैं, रोल मॉडल स्थापित करना चाह रहे हैं जिसके जरिए मैसेज कन्वे हो पाए कि हम दूसरे की गलती सुधारने से पहले खुद की गलती सुधार चुके हैं, तब वो बात आगे तक इंपैक्टफुल तरीके से कन्वे हो पाएगी। उनका कहने का मतलब सिर्फ इतना भर है।
नहीं, देखिए, आ, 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 assam अगर रोल मॉडल बनना चाहती है तो ये जो अठारह, दस, बारह जिले, अ, मंत्री जी मेंशन कर रहे हैं, तो उन जिलों में सुविधाएं अगर पहुंचाई जाएं Family प्लानिंग की, आप देखेंगे महिलाएं खुद ही इतने बच्चे नहीं चाहती, उनकी स्थिति ही नहीं है, उनका शरीर भी, अ, टॉलरेट नहीं कर सकता।
हम्म। हम्म।
आप Family प्लानिंग की एक्सेस वहां क्यों नहीं ले जाते? और कोई नहीं पूछता आपके कितने बच्चे, आप हमें क्या बता रहे हैं। ASHA mainly who is the person who goes to village? It is ASHA, ANM, जो लोकल स्वास्थ्य, अम, अ, कर्मचारी हैं, उनके चार बच्चे हों, दो बच्चे हों, तीन बच्चे हों, कोई नहीं पूछता। सबकी अपनी अपनी स्थिति है कि हमें Family प्लानिंग, कॉन्ट्रसेप्शन चाहिए।
हम्म।
महिलाएं चाहती हैं कि उन्हें ग-, घर के पास अच्छी सुविधा मिले और वो Family प्लानिंग यूज करेंगे। अगर आप अच्छी सुविधा करेंगे तो आप नियंत्रण भी कर पाएंगे और सिर्फ रोल मॉडल नहीं।
हम्म।
रोल मॉडल हमें बनना है सच्चाई, ईमानदारी। There are many other ways. आप अपनी जनता को रोल मॉडल्स बना सकते हैं, करप्शन जाए, इनएफिशिएंसी जाए, अ, वगैरह वगैरह। बट ये कि लोग सिर्फ क्योंकि आपके दो बच्चे हैं वो दो बच्चे करेंगे, इसमें कोई कहीं भी, अ, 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 एविडेंस नहीं है।
ठीक है। हम्म। हम्म।
मैं आपको एविडेंस मंत्री जी बताती हूं।
ठीक है, लेकिन मैम सरकार ने ये कब कहा कि असल में हम ये फैसला ला रहे हैं तो हम बाकी अवेयरनेस कार्यक्रम नहीं करेंगे?
जो लड़की बारह साल, अ, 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 शिक्षा क-, अ, में
Poonam ji,
उस बात में ये कहां छुपी हुई बात है?
रहती है उसके बच्चे दो से कम होंगे।
ठीक है, ठीक है मैडम, अब और मेहमान भी मेरे पास हैं, आपको बोलिए बोलिए सर, बोलना चाह रहे हैं, बोलिए।
पूनम जी, हाँ, इसलिए मेरा पास समय थोड़ा कम है, इसलिए मैं दो बात बोल के आपसे विदा लेता हूँ।
कहिए सर, कहिए।
बात ऐसा है कि assam में लोग बहुत सशक्त है।
हम्म।
अगर आप जाके कॉन्ट्रासेप्टिव लेके किसी का पास जाते हैं तो माँ और उनका Family क्वेश्चन करते हैं कि आप इसको यूज करते हो, आपका तो से से बच्चा है।
हम्म। हम्म।
तो हमारा लोग ये फेस कर चुका हुआ कि जब अभी हम ही ये कानून पास किया हूँ, उसमें क्या हुआ, बीच में मेरा एक फेसबुक में फोटो निकाला था, मेरा दो बच्चा एक Family फ्रेंड का बच्चा का साथ मेरा एक फोटो निकाला था, तीन, तीन बच्चा हो गया था।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म।
तो वो फोटोग्राफ में लोग उसको ट्विटर में पूछ रहा है कि आपका तो तीन बच्चा है, आप क्यों ये सब बोल रहा है?
हम्म। ठीक है सर, ठीक है, आपकी बात, आपकी बात क्लियर हो रही है सर।
तो इतना यहाँ का लोग जागरूक है।
समय मेरे पास थोड़ा सा कम है सर, शुक्रिया।
हाँ।
और अदिति, चलते चलते एक कमेंट आपका, सामाजिक जागरूकता कितनी जरूरी है इन तमाम व्यवस्थाओं के बीच, संक्षेप में बोलिएगा, वाइंड अप करना प्लीज।
देखिए, हमारे सरकार का जो कार्यक्रम चल रहा है इस वक्त, हमारी 146 ऐसी डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहां टोटल फर्टिलिटी रेट 3 से ऊपर है, जिसमें assam की कुछ डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जैसा कि फाइनेंस मिनिस्टर assam ने बोला।
हम्म। हम्म।
इन सब डिस्ट्रिक्ट्स में बहुत टारगेटेड प्रोग्राम्स चल रहे हैं सास बहू सम्मेलन के माध्यम से।
हम्म, हम्म।
और जैसा कि महिलाएं कहती हैं कि हमारे पास कॉन्ट्रासेप्शन की डिमांड तो है लेकिन सप्लाई नहीं है, तो इन सब जागरूकता कार्यक्रमों के थ्रू पॉपुलेशन कंट्रोल की जा सकती है और Family प्लानिंग की जा सकती है।
हम्म। ठीक। हम्म। हम्म।
और हम ये ना भूलें कि हमारे देश में प्रॉब्लम ये है कि पॉपुलेशन मोमेंटम बहुत है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तीस साल की उम्र के जो, मतलब तीस साल, तीस प्रतिशत हमारी जो पॉपुलेशन है वो 15 से 24 साल की उम्र के बच्चे या लड़कियां या लड़के हैं जो बहुत जल्द रिप्रोडक्टिव एज में जाने वाले हैं। अब ऐसे लोगों को आपको ये बताना होगा कि स्मॉल Family की इम्पोर्टेंस क्या है, कि आप नेशनल रिसोर्सेज को स्ट्रेन कर रहे हैं और इस वजह से आपका एक एक्ट स्मॉल Family का पेट्रियाटिक है, जो कि प्रधानमंत्री जी ने कहा था।
हम्म। जी, ठीक है, ठीक। हम्म, ठीक है, इस विषय पर और लंबी चर्चा हो सकती थी लेकिन समय थोड़ा सा कम है। बहुत शुक्रिया आप सभी खास मेहमानों को आने के लिए, चर्चा में जुड़ने के लिए। तो ये कोशिश assam सरकार कर रही है, इस कोशिश का क्या परिणाम निकलता है इसके लिए इंतजार करना होगा। फिलहाल Desh Deshantar में इतना ही। आप जानते ही हैं आपके सुझाव और आपके रिएक्शंस का हमको बेसब्री से इंतजार रहता है। देखते रहिए Rajya Sabha TV. नमस्कार।